25 साल के बाद ऐसा देखने को मिलने वाला है जब बिहार से पाँच महिला सांसद एक साथ दिल्ली सदन में जाएँगी। और सबसे जरूरी बात कि शांभवी चौधरी जो महज 25 साल की हैं और कहा जा रहा है कि अब तक की सबसे कम उम्र की सांसद, वो भी महिला सांसद शांभवी चौधरी हैं, जो दिल्ली सदन में जाकर बिहार का, बिहार वासियों का नाम रोशन करने वाली हैं। और उन्नीस सौ निन्यानवे में लोकसभा चुनाव हुआ था, उस वक्त बिहार से पाँच महिला सांसद चुनकर एक साथ बिहार से दिल्ली सदन में जाकर बिहार का नाम रोशन की थी। लेकिन ढाई दशक के बाद बिहार से पाँच महिला सांसद चुनकर जाएँगी दिल्ली सदन में। जी हां, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। ढाई दशक के बाद यानी करीब 25 साल के बाद ऐसा देखने को मिलने वाला है जब बिहार से पाँच महिला सांसद एक साथ दिल्ली सदन में जाएँगी। आपको बता दें कि 1999 के लोकसभा चुनाव के वक्त ऐसा हुआ था, जब 1999 में लोकसभा चुनाव हुआ था उस वक्त बिहार से पाँच महिला सांसद चुनकर एक साथ बिहार से दिल्ली सदन में जाकर बिहार का नाम रोशन की थी। लेकिन आपको बता दें कि ये तब की बात है जब बिहार और झारखंड एक साथ था। उसके बाद जब राज्य का बंटवारा हुआ उसके बाद से कभी ऐसा नहीं हुआ जब बिहार से एक साथ पाँच सांसद चुनकर गई, वो भी महिला सांसद। लेकिन साल 2024 का जब लोकसभा का चुनाव होता है और जब कल परिणाम आते हैं तो कल का जो परिणाम होता है वो खुश कर देने वाला परिणाम होता है, क्योंकि ढाई दशक के बाद, करीब 25 साल के बाद ऐसा देखने को मिला है जब बिहार से पाँच महिला सांसद चुनकर दिल्ली सदन में जाने वाली हैं। आपको बता दें कि बिहार जिसको लेकर कहा जाता है कि अति पिछड़ा राज्य है, वहीं महिलाओं को लेकर कहा जाता है कि महिलाएँ राजनीति में कम सक्रिय रहती हैं, महिलाओं की रुचि जो है वो राजनीति में कम होती है, पुरुष ज्यादा इंटरेस्टेड होते हैं राजनीति में। लेकिन इस बात को गलत साबित किया है बिहार के पाँच महिला सांसदों ने। हम आपको एक एक करके उन पाँचों महिला सांसदों का नाम बताएँगे और बताएँगे कि ये किस पार्टी से लड़ी हैं, किसको मात दी हैं और अब ये दिल्ली सदन में जाकर झंडा लहराने वाली हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे शांभवी चौधरी की। शांभवी चौधरी समस्तीपुर से लोजपा की प्रत्याशी थी। आपको बता दें कि लोजपा जो एनडीए का घटक दल रहा है उसकी प्रत्याशी थी और इन्होंने इनके टक्कर में जो थे वो कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार सनी हजारी थे और सनी हजारी को हराकर शांभवी चौधरी समस्तीपुर से जीत चुकी हैं। वहीं दूसरे नंबर पर आती हैं वीणा देवी। वीणा देवी वैशाली, ये भी लोजपा की कैंडिडेट थी। आपको बता दें कि आरजेडी के विजय शुक्ला इनका ऑपोजिशन में थे और उनको हराकर इन्होंने जीत हासिल की है। वीणा देवी, शांभवी चौधरी के बारे में हमने आपको बता दिया। तीसरे नंबर पर विजय लक्ष्मी आती हैं। ये सीवान से प्रत्याशी थी, जदयू की प्रत्याशी थी और आरजेडी के अवध बिहारी चौधरी को ये टक्कर दे रही थी। आपको बता दें कि इन दोनों के बीच महामुकाबला देखने को मिल रहा था, लेकिन कल परिणाम आता है और साफ तौर पर जो नतीजा दिखता है उसमें दिखता है कि विजय लक्ष्मी जो है वो अवध बिहारी चौधरी को मात देते हुए वहां से जीत हासिल करती हैं। मीसा भारती, आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की बेटी, पाटलिपुत्रा से आरजेडी की प्रत्याशी के तौर पर लोकसभा का इस बार का चुनाव लड़ रही थी और उनके ऑपोजिशन में भाजपा प्रत्याशी राम कृपाल यादव थे। और आपको बता दें कि मीसा भारती जो है वो भारी मतों से वहां से जीतती हैं और राम कृपाल यादव को हरा देती हैं। वहीं पांचवें नंबर पर लवली आनंद, शिवहर से ये लड़ रही थी, जदयू की कैंडिडेट थी और इनके ऑपोजिशन में रितु जायसवाल थी जो आरजेडी की प्रत्याशी थी और इनको मात देते हुए ये भी जीत चुकी हैं। और इस प्रकार से पांच महिला सांसद जो हैं इस बार बिहार में झंडा गाड़ी हैं और ये पांचों महिला सांसद जीतकर दिल्ली सदन में जाने वाली हैं। और आप, और आप इस बात से समझ सकते हैं कि महिलाओं के ऊपर जो एक धब्बा इस बात का कि महिलाएं पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट नहीं लेती हैं, वो घर के कामों में, चूल्हे चौकों में खुद को व्यस्त रखती हैं, तो ये बात बिल्कुल गलत है। आप इन पांच महिलाओं का उदाहरण देख सकते हैं कि कैसे महिलाएं इंटरेस्ट ले रही हैं। और सबसे ज़रूरी बात कि शांभवी चौधरी जो महज 25 साल की हैं और कहा जा रहा है कि अब तक की सबसे कम उम्र की सांसद, वो भी महिला सांसद शांभवी चौधरी हैं, जो दिल्ली सदन में जाकर Bihar का, Bihar वासियों का नाम रोशन करने वाली हैं। और बता दें आपको कि ये सुनहरा मौका जो है वो 25 साल बाद देखने को मिला है, करीब करीब ढाई दशक के बाद, जब जब Bihar अपने यहाँ से पांच महिला सांसदों को दिल्ली भेजने वाला है। बाकी आपकी इस पर क्या राय है आप बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।